बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslam o alaikum. आप देख रहे हैं हमारा channel Desi style food secret. तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी aloo ke KBAB की रेसिपी, जो बेहद आसान है और बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी सी रेसिपी है। और ना ही ये टूटेंगे ना बिखरेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार होंगे। ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही Juicy बनेंगे। तो रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप पूरा फॉलो कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का जो बटन है इसको दबाने से हमारी नई नई वीडियो सबसे पहले फ्री में देखने को मिलेगी। तो चलिए आइए अब रेसिपी को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Aloo ke KBAB बनाने के लिए मैंने ले लिए हैं एक किलो आलू। आलू को मैंने छील कर इस तरह से कट करके मैंने इनको बॉईल कर लिया है। बॉईल करने के बाद इसको मैंने थोड़ी देर के लिए फ्रीज़र में रख दिया था ताकि ये थोड़े से ठंडे हो जाएं। और ठंडे हो जाते हैं तो ये चिपचिपे नहीं होते हैं। और इस तरह से मैं इसको ग्लास से मैश कर रही हूँ। आप पोटैटो मैशर हो तो आप उससे भी कर सकते हैं या फिर आप ग्रेटर में डालकर इसको ग्रेट भी कर सकते हैं। मैं इस तरह से कर रही हूँ। ये भी बहुत ही आसान और बहुत ही ज़बरदस्त सा तरीका है। इससे भी बहुत आसानी से हमारे इस तरह से आलू मैश हो जाते हैं। तो देखिए आलू को मैंने इस तरह से अच्छे से मैश कर लिया है। तो इससे हमारे बहुत अच्छे आलू मैश हो चुके हैं। अब इसमें मैं कुछ मसाले डालूंगी। तो थोड़ा-थोड़ा मैंने धनिया और पुदीना लिया है और कुछ मैंने हरी मिर्च को चॉप कर लिया था और ये एक बड़े साइज़ की मैंने प्याज को इस तरह से फ़ाइन चॉप किया हुआ है। तो ये सारे हरे मसाले मैं इसमें डाल दूँगी। तो रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप पूरा फॉलो किया करें ताकि आप भी परफेक्ट रेसिपी को बना के तैयार कर सकें। बीच में से रेसिपी को बिल्कुल भी मत छोड़ा करें, आपकी रेसिपी इससे ख़राब हो सकती है। तो ये देखिए मैं इसमें दो से ढाई टेबल स्पून भर के इस तरह से कुटी हुई लाल मिर्च डालूंगी। तो आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें हरी मिर्च का भी इस्तेमाल किया है, तो इसलिए आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। और एक टेबल स्पून और हाफ़ टेबल स्पून मैंने इस तरह से पिसा हुआ धनिया ले लिया है और थोड़ा सा मैं इसमें काली मिर्च का पाउडर डालूंगी, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और एक से डेढ़ टेबल स्पून भर के नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैंने इसमें डेढ़ टेबल स्पून नमक डाला है और अब इससे मैं चार टेबल स्पून भर के इस तरह से कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ। इससे बाइंडिंग आ जाएगी और हमारे कबाब बिल्कुल भी नहीं बिखरेंगे और इससे बहुत ही अच्छी क्रिस्पी भी बनेंगे। तो ये देखिए मैं इसको इस तरह से सारी चीज़ों को इकट्ठा इस तरह से मिक्स कर लूँगी। तो अगर कॉर्नफ्लावर की ज़रूरत लगेगी तो इसमें हम कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल और भी करेंगे। तो मैंने इसमें दो टेबल स्पून और डाला था, तकरीबन पाँच से छः टेबल स्पून भर के मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला था।
तो आप इसे इफ्तार में भी बना सकते हैं। इफ्तार में ये बहुत ही आसान हो जाता है, बहुत झटपट तैयार हो जाते हैं, बहुत कम वक्त में बनते हैं। और ये देखिए हमारा बिल्कुल बहुत ही ज़बरदस्त सा इस तरह से आलू का बैटर इस तरह तैयार हो चुका है, बिल्कुल बहुत ही परफेक्ट बना है। तो बस इसी तरह का होना चाहिए। अब इसको हम इस तरह से कबाब बनाएंगे। तो इसके लिए पहले मैंने ऑयल से हाथों को अच्छे से ग्रीस कर लिया है ताकि हमारे हाथों पे इसका जो बैटर है वो चिपके नहीं। और जब इसको हम बना के साइड पे रखेंगे तो जो हमारी प्लेट है उसके ऊपर भी नहीं चिपकेंगे, तो बहुत ही इजीली निकल जाएंगे। तो इसलिए थोड़ा सा ऑयल से हाथों को ग्रीस करके ही इसको बनाएंगे। तो बस इनको मैं इस तरह से गोल शेप में बना लूँगी जिस तरह से कबाब होते हैं।
तो ये कबाब बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप गोश्त और चिकन के कबाब को भूल जाएंगे जब इस तरह से आप aloo ke KBAB बनाएंगे। तो आप सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली ये रेसिपी है। रेसिपी को आप लोग पूरा फॉलो किया करें, तो रेसिपी को आखिरी एंड तक देखा करें ताकि आप लोगों को कुछ ना कुछ नया आइडियाज़ मिल सके। तो इसलिए रेसिपी को एंड तक पूरा फॉलो किया करें। ये देखिए, तो बस इसी तरह सारे कबाब को बना लेंगे। तो ये देखिए हमारे इतने सारे इसके कबाब बन के तैयार हो चुके हैं। तो सारे कबाब मैंने इस तरह से बना के रख लिए हैं। तो वीडियोस को देखते देखते आप लोग हमें लाइक करना भूल जाते हैं, तो प्लीज़ लाइक कर लिया करें और हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताया करें कि आप लोगों को किस तरह की रेसिपी देखना पसंद करते हैं। तो मैं आप लोग के लिए उसी तरह की रेसिपीज़ लेके आऊँगी। तो इसलिए आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताया करें और मुझे ये भी बताया करें कि आप लोग मुझे कहाँ कहाँ से देख रहे हैं। तो ये देखिए मैं इसमें दो अंडे ले रही हूँ। तो सिर्फ दो अंडों से मैं इतने सारे इसमें कबाब को फ्राई कर लूँगी। बहुत ही आसानी से मेरे दो अंडों में बहुत ही सारे कबाब बन के तैयार हो चुके थे। तो ये देखिए दो अंडे लिए हैं मैंने इसमें और अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा नमक और इसमें डालूँगी थोड़ी सी काली मिर्च पिसी हुई। और अब इन दोनों अंडों को मुझे बहुत अच्छे से फेंट लेना है। तो बस देखिए मैंने अंडे को भी फेंट लिया है और अब इसको अंडे में डिप करेंगे और इसके बाद इस तरह से Bread crumbs लगाएंगे। तो ये होममेड Bread crumbs हैं, तो आप इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। मैंने बहुत टाइम पहले इसको बना के आप लोगों के साथ शेयर किया था। तो इसी तरह के बहुत सारे आइडियाज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो पिछली वीडियोस को भी आप मेरी जाकर ज़रूर देखा करें। तो ये देखिए इस तरह से मैं इसके ऊपर Bread crumbs लगा रही हूँ। तो ऊपर इसके डाल देंगे वरना हमारे हाथ ख़राब होंगे, तो हाथों के ऊपर हमारा Bread crumbs लग जाता है। तो बस इस तरह से ये देखिए मैं अंडे में इस तरह से हल्का सा डिप करूँगी और इस तरह Bread crumbs लगाती जाऊँगी। तो इस टाइम पे मेरे कैमरे का रिज़ल्ट अच्छा नहीं आ रहा है क्योंकि लोड शेडिंग की वजह से मैं इसको एलईडी लाइट पे बना रही हूँ और थोड़ा सा मुझे इस तरह से एलईडी पे बनाना पड़ रहा है। तो लोड शेडिंग का बहुत ज़्यादा इश्यूज़ चल रहे हैं, तो मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। तो इसी वजह से मैं काफ़ी टाइम तक आप लोगों के साथ रेसिपीज़ को शेयर नहीं कर पाती हूँ। तो देखिए बस मैंने ऑयल को इस तरह से गर्म कर लिया है।
और ऑयल को मैं इस तरह से इतना लूँगी कि ये हमारे कबाब जो है उसमें अच्छे से डिप हो जाए। तो इस तरह से नीचे से अच्छा सा कलर आने के बाद इसकी हम साइड को चेंज कर देंगे। तो बस एक बार मैंने इसकी साइड को चेंज कर दिया था, दूसरी साइड से भी मैंने इसको इस तरह एक से दो मिनट तक फ्राई कर लिया है। तो बहुत ही ज़बरदस्त और बेहतरीन से हमारे कबाब इस तरह से फ्राई हुए हैं। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा इनका कलर आया है और ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं, क्योंकि मैंने इसके ऊपर Bread crumbs लगाया था तो इससे हमारे कबाब बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं, इससे बहुत टेस्टी भी लगते हैं। तो ये देखिए हमारे बहुत ही बेहतरीन ज़बरदस्त से कबाब बन के तैयार हो चुके हैं। तो बहुत ही टेस्टी बने हैं और बहुत ही क्रिस्पी भी बने हैं और कहीं से भी ना बिखरे हैं, ना हमारे ऑयल में कहीं ऑयल ख़राब हुआ है। बहुत ही आसानी से हमारे सारे कबाब फ्राई हो चुके हैं। तो बहुत ही अच्छे कबाब बन के तैयार होते हैं। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक हमें लाजमी दिया करें। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक भी कर दिया करें और हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताया करें कि आप लोगों को हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। तो आप लोग मुझसे क्या-क्या सीखना चाहते हैं आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। तो मैं आप लोगों के कहीं ना कहीं कभी ना कभी ज़रूर कोशिश करूँगी कि आप लोगों को जो आप लोग सीखना चाहते हैं वो मैं आपको सिखा सकूँ। और मुझे बहुत खुशी मिलती है कि मैं आप लोगों को कुछ सिखा पा रही हूँ। तो अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कर दें और मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तो जब तक अपना ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तो जाने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।